नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज से करीब 15 से 20 साल पहले एक ट्रेडिशनल था दोस्तों कि सबसे पहले हमारा घर जब प्लास्टर हो जाता था तो उस टाइम भैया सबसे पहले चूना पेंट का यूज़ करता था। लोग दोस्तों सफ़ेदी करने के लिए चूना पेंट का यूज़ कर रहा था, लेकिन दोस्तों जैसे ही मार्केट में व्हाइट सीमेंट का लॉन्च हुआ तो लोग भैया चूना पेंट को भूल गया। अब धीरे धीरे दोस्तों व्हाइट सीमेंट हर एक घर तक पहुंच गया, लेकिन बदलते समय के साथ साथ मार्केट में जैसे ही दोस्तों जेके कंपनी ने जेके प्राइमेक्स को लॉन्च किया और जेके प्राइमेक्स व्हाइट सीमेंट के साथ प्राइमर का भी काम करता है दोस्तों। और देखते ही देखते भैया कुछ ही साल में जेके प्राइमेक्स में दोस्तों बहुत ज़्यादा डिमांडिंग प्रोडक्ट बन चुका है। आप दोस्तों asian Paints ने एक ऐसी प्रोडक्ट को लॉन्च किया है जिसका नाम है दोस्तों Asian paint true care plaster coat. जी हाँ दोस्तों, ये पेंट जो है बिल्कुल भैया व्हाइट सीमेंट जैसा ही है। मेरे हिसाब से व्हाइट सीमेंट में जितना क्षमता होता है ना दोस्तों, plaster coat में भैया उतना ही होता है, लेकिन plaster coat में आपको कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा दोस्तों व्हाइट सीमेंट के मुकाबले से। तो दोस्तों हमें अगर पिछली प्रोडक्ट से जो नई प्रोडक्ट लॉन्च हो रहा है उसमें हमें अगर ज़्यादा बेनिफिट मिले तो क्यों ना दोस्तों इस प्रोडक्ट को हम अपने घर पर अप्लाई करें ताकि हमें एक अच्छा रिजल्ट के साथ अच्छा बेनिफिट भी मिले। और asian Paints का जो plaster coat निकल के आया है इसका सबसे ज़्यादा दोस्तों अगर बेनिफिट की बात करें तो इसकी मतलब क्यूरिंग का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, इसमें तराई करने का कोई भी झंझट नहीं है। जैसे कि मान लीजिए व्हाइट सीमेंट अप्लाई से पहले हमें अच्छे से वॉल को भिगोना होता था, फिर व्हाइट सीमेंट अप्लाई हो जाने के बाद अगले दिन नेक्स्ट डे हमें फिर से क्यूरिंग करना पड़ता था। लेकिन दोस्तों जैसे plaster coat दोस्तों निकल के आया है, कंपनी का रिक्वायरमेंट है कि इसमें भैया आपको तराई करने का कोई भी झंझट नहीं होगा, क्योंकि plaster coat दोस्तों व्हाइट सीमेंट है और इसमें इतना क्षमता है कि इसमें तराई करने का, क्यूरिंग करने का कोई भी झंझट नहीं है। तो दोस्तों आप बात करेंगे इसको अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है, क्योंकि दोस्तों हर एक प्रोडक्ट का कुछ स्टेप्स होता है जिसे हमें फॉलो करना होता है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि plaster coat का जो प्रोसेस है, सबसे पहले भैया plaster coat दोस्तों आपको 40 किलो, 5 किलो और 1 किलो की बैग में मिल जाएगा। अगर इसकी एमआरपी की बात करें ना, प्राइस की बात करें तो एक 40 किलो जो plaster coat है जिसे हम लोग व्हाइट सीमेंट भी कहते हैं दोस्तों, इसका बाजारी एमआरपी है बारह सौ रुपया दोस्तों। साढ़े ग्यारह सौ से लेकर बारह सौ रुपया में आपको आराम से किसी भी पेंट शॉप पर मिल जाएगा। पाँच किलो का पैक भी मिल जाएगा दोस्तों और एक किलो का पैक भी मिल जाएगा। इसका मिक्सिंग करने का प्रोसेस बहुत ज़्यादा सिंपल है दोस्तों। जैसे हम लोग व्हाइट सीमेंट को भैया सबसे पहले पानी में डाल देता था और इसमें मिक्सिंग हो जाता था, लेकिन दोस्तों plaster coat का कुछ अलग ही प्रोसेस है। कैसे दोस्तों, इसको सबसे पहले आपको थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है, आपको अच्छे से पेस्ट बना लेना है दोस्तों। अगर आप लोग एक साथ पानी डाल के उसमें plaster coat डालेंगे तो अच्छे से मिक्स नहीं होगा। जैसे समोसा को हम लोग मिक्स करता है, थोड़ा थोड़ा करके पानी दीजिए और अच्छे से दोस्तों जैसे रोटी का पेस्ट होता है ऐसे पेस्ट बना लीजिए। और पेस्ट बनाने के बाद दोस्तों उसमें फिर से पानी डाले, मतलब एक किलो plaster coat में भैया आप लोग साढ़े सात सौ एम एल पानी डाल सकता है, कोई भी मुश्किल नहीं है, लेकिन एक साथ नहीं दोस्तों, धीरे धीरे। आप दोस्तों जैसे ही हमारा plaster coat का घोल रेडी हो चुका है तब दोस्तों हमें सिर्फ तराई करना है। कहाँ, जिस वाल पर दोस्तों हम लोग इसे अप्लाई करेंगे, हल्का फुल्का आपको तराई करना होगा ताकि आपको एक अच्छा कवरेज एरिया मिले, क्योंकि हल्का तराई करने से ब्रश ज़्यादा चलता है दोस्तों, इसलिए कवरेज भी हमें ज़्यादा मिलता है। दोस्तों व्हाइट सीमेंट की तराई दोस्तों plaster coat को भैया आप लोग को दो कोट करना होगा, फर्स्ट कोट या तो वर्टिकल मोड पर और सेकंड कोट हॉरिजॉन्टल मोड पर, ऐसे आपको करना होगा। और सेकंड कोट में भी आपको कोई तराई करने का, क्यूरिंग करने का जरूरत दोस्तों नहीं है, और अगले सात दिन तक भी आपको तराई करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, व्हाइट सीमेंट जैसे गीली वॉल पर दोस्तों हम लोग अप्लाई कर सकते थे, लेकिन plaster coat को भैया आप लोग गीले वॉल पर अप्लाई ना करें। प्लास्टर खत्म हो चुका है, मेरे हिसाब से 20 से 25 यानी कि एक महीने के बाद ही अगर plaster coat को आप अपनी घर के वॉल पर अप्लाई करेंगे तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। इसको अप्लाई करने के बाद आपको इतना एक सफ़ेदी मिलेगा, जैसे दूर से अगर कोई देखेगा तो लगेगा कि भैया इसमें पुट्टी हो चुका है, मतलब डबल सफ़ेदी आपको मिलेगा दोस्तों, एडवांस सफ़ेदी आपको मिल जाएगा। और इसको दो कोट अप्लाई करने के बाद दोस्तों आप सीधे उसमें क्या करें दोस्तों, वॉल प्राइमर करें, asian Paints का ट्रू केयर वॉल प्राइमर करें। एक कोट करने से भी काम चल जाएगा वॉल प्राइमर। और वॉल प्राइमर अप्लाई करने के बाद जाके आप लोग सीधे पेंट करें। और इसका दोस्तों व्हाइट सीमेंट में आपको जितना कवरेज एरिया मिलता था उससे कहीं ज़्यादा दोस्तों मिलेगा आपको asian Paints का ट्रू केयर plaster coat में, आपको कवरेज एरिया बहुत ज़्यादा मिल जाएगा दोस्तों। अब इसको घर के अंदर में बाहर में कहीं पर भी यूज़ कर सकता है और काफ़ी हद तक भैया ये वाटर प्रूफिंग का भी काम कर जाएगा। मतलब जब बारिश आएगा तो मतलब इसके ऊपर एक ऐसा पिछला पदार्थ होगा जो जो बारिश का पानी है ना दोस्तों, वो तुरंत नीचे गिर जाएगा, मतलब रहेगा नहीं, है ना। और ये भैया बिल्कुल भी दोस्तों अगर आप लोग शीशा जो होता है, आईना होता है ना, आईना में भी दोस्तों अगर आप लोग इसको यूज़ करेंगे तो आसानी से दोस्तों नहीं निकलेगा, क्योंकि जाहिर सी बात है दोस्तों कि व्हाइट सीमेंट अगर आईना में हम लोग अप्लाई करेंगे, ये एग्जाम्पल है दोस्तों, तो उसमें दोस्तों तुरंत निकल जाएगा। और ऐसे ही दोस्तों plaster coat को आप लोग अप्लाई करके देखिए आईने में थोड़ा एग्जाम्पल के लिए, तो भैया निकल के नहीं आएगा। और दोस्तों इसमें क्यूरिंग का तो कोई रिक्वायरमेंट है ही नहीं, तो अगर हम लोग हाथ भी रगड़ेंगे ना, जाहिर सी बात है दोस्तों व्हाइट सीमेंट में अगर क्यूरिंग नहीं करेंगे तो हंड्रेड परसेंट उसमें क्या होगा दोस्तों, अगर हाथ रगड़ेंगे तो हाथों में आ जाएगा। लेकिन plaster coat का भैया बिल्कुल भी उल्टा फंडा है, आप लोग उसे अप्लाई करें, हाथ रगड़े, पीठ रगड़े दोस्तों, फिर भी आपको थोड़ी सी भी सफ़ेदी आपको हाथ में उखड़ के नहीं आएगा।
बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्रोडक्ट है दोस्तों। इसलिए दोस्तों मैं पर्सनली आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आप व्हाइट सीमेंट अप्लाई ना करके अगर plaster coat को भाई अप्लाई करना चाहता है तो आंख बंद करके अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। फिर भी दोस्तों plaster coat से जुड़े अगर आपके मन में कोई भी सवाल या डाउट है तो भैया हमें कमेंट करें, आपका हर सवाल का जवाब दोस्तों जरूर देंगे।